Welcome friend to my YouTube channel Techno Pix में। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कैसे आप किसी भी photo से अनवांटेड ऑब्जेक्ट को रिमूव कर सकते हो और आपको रिमूव होने के बाद पता भी नहीं चलेगा कि वहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट था भी, क्योंकि उसका जो बैकग्राउंड है उसके साथ पूरा मैच कर जाएगा और आपको एक बेहतर photo प्रोवाइड करेगा। तो दोस्तों बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, क्लोन टूल को यूज करते हैं। तो आ, किसी एक जगह के जो सैंपल है उसे उठा के हम जो काब है इसके ऊपर आप पेस्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं शो कर रहा हूँ कि एक लेयर क्रिएट कर लिया और इसका यहाँ से सैंपल लेके यहाँ पे अगर ड्रैग करूँगा तो एक क्लोन हो जाएगा, ये प्लेस वहाँ पे क्लोन हो जाएगा। बट यहाँ पे देखिए इसका जो बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड मिसमैच कर रहा है, मतलब कि यहाँ पे लग रहा है कि यहाँ पे कुछ था, यहाँ पे चेंजेस किया गया है। तो यहाँ पे देखिए तो photo कैसे हो गया। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको दो प्रोसेस बताऊंगा, एक लेटेस्ट photoshop के लिए है और एक ओल्डेस्ट photoshop के लिए है। ओल्डेस्ट नहीं, वो ऑप्शन सभी photoshop में ही अवेलेबल है। तो मैं अभी एक लेयर को क्रिएट कर लिया और इसको मैं फाइनल नाम दे देता हूँ इस लेयर को, और इसके बाद इसे इसे सिलेक्ट कर लेना है आपको, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। और अभी इस जो काब है इसे मैं हटाना चाहता हूँ तो इसे पहले सिलेक्ट कर लेना है। तो आप किसी भी सिलेक्शन टूल को यूज कर सकते हो, जो आपके मन चाहे आप उस सिलेक्शन टूल के जरिए ये जो काब है इसे सिलेक्ट कर लीजिए। अभी आपको एडिट पे जाना होगा, इसके बाद content aware fill पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देखिए प्रोसेसिंग हो रहा है और ये जो काब है ये रिमूव हो जाएगा बहुत ईजिली। यहाँ पे देखिए परफेक्टली ये photo आ चुका है। अभी मैं इसे अप्लाई करके इसे ओके पे क्लिक कर दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो एक न्यू लेयर क्रिएट हो चुका है और इसे अगर आप टर्न ऑफ करोगे तो एक काप देखने को मिलेगा, ऑन करोगे तो काप नहीं देखने को मिलेगा। तो अभी ये अभी देख सकते हो ये परफेक्टली काप डिसअपियर हो चुका है। तो अगर आप यहाँ पे भी थोड़ा सा रियलिस्टिक लुक और थोड़ा सा रियलिस्टिक लुक देना चाहते हो तो आप यहाँ से हीलिंग टूल को यूज कर सकते हो। हीलिंग टूल को यूज करके यहाँ पे अगर ब्लर जो है उसके कॉपी भी यहाँ पे बना सकते हो, या फिर अगर क्लोन टूल को यूज करके भी थोड़ा बहुत अभी इसके ऊपर रिटचिंग कर सकते हो। तो आपकी मर्जी है, अगर इसे अच्छा लग रहा है तो इसे रहने दीजिए, अगर आप इसे कुछ करना चाहते हो तो मैं इसका जो पी एस डी फाइल होगा मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। तो इस पी एस डी फाइल को लेकर आप इसे आपके हिसाब से आप इसे मॉडिफाई कर सकते हो, उसे चेक कर सकते हो, सीख सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। दोस्तों आपके पास content aware fill वाला ऑप्शन अगर नहीं शो कर रहा है तो आप इस ऑप्शन को ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पे भी आपको सेम जिस ऑब्जेक्ट को आपको रिमूव करना है उसे पहले आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे आपको आपको सिलेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। आप किसी भी सिलेक्शन टूल को यहाँ पे काम पे ले सकते हो और ये ज़रूरी नहीं कि आप परफेक्टली इसे सिलेक्ट कीजिए, आपको जस्ट एक सिलेक्ट कर लेना है उस ऑब्जेक्ट को। और इसके बाद आपको शिफ्ट प्लस बैक स्पेस को क्लिक कर लेना है और यहाँ से कंटेंट अवेयर को आपको क्लिक करके यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है।
दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो बैकग्राउंड तो रिमूव हो चुका है, बट यहाँ पे कोई न्यू लेयर क्रिएट नहीं हुआ है। बट ये जो बैकग्राउंड पे जो था वो रिमूव हो चुका है और इसके जो बैकग्राउंड पे भी जो कलर था, ये पे जो सिनेरियो था वो भी यहाँ पे photo में ऑटोमेटिक हो चुका है। पर इसका जो ये शैडो है इसे भी मैं रिमूव कर दूंगा। तो इस सेम प्रोसेस है, पहले सिलेक्ट कर लीजिए और इसके बाद शिफ्ट प्लस बैकस्पेस को क्लिक कीजिए, कंटेंट अवेयर को सिलेक्ट करते हुए ओके पे क्लिक कीजिए। ये देखिए ऑटोमेटिक और रिमूव हो चुका है। अभी देखिए जो बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड कम्प्लीटली परफेक्ट लग रहा है। दोस्तों इसके बाद अगर आप इसे रिटच देना चाहते हो तो हीलिंग टूल को आप यूज कर सकते हो, क्लोन टूल को आप यूज कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे कुछ यूज नहीं करूँगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना सा ही। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करते रहिए, क्योंकि इस तरह के बहुत सारे वीडियो और भी आने वाला है।